हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है jkstudy चैनल में। तो आप सभी को कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे और अपना ध्यान दे रहे होंगे। तो आज के जो वीडियो है, आज के जो वीडियो है उसमें हम लोग देखेंगे झारखंड सामान्य ज्ञान से संबंधित, और ये जो प्रश्न होंगे हमारे हर एक परीक्षाओं के लिए, झारखंड के जितने भी परीक्षाएं होती हैं उन सारे के सारे परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो आज हम लोग लगभग 100 क्वेश्चन देखने जा रहे हैं जो आपके लिए jharkhand gk के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। तो यहाँ पे 100 क्वेश्चन है, तो यहाँ पे हम लोग कंटिन्यू करते जाएंगे। क्वेश्चन होगा, ऑप्शन होंगे और इसका सही जवाब दिया जाएगा और उस पर डिस्कशन नहीं होगा और इस पर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले जाएंगे, क्योंकि 100 क्वेश्चन है और ज़्यादा लंबा वीडियो करना मैं नहीं चाहता हूँ, इसलिए तो हम लोग तुरंत तुरंत हम लोग क्वेश्चन देखेंगे और इसका आंसर देखते जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने, फॉसिल्स पार्क राज्य के किस जिला में स्थित है? फॉसिल्स पार्क राज्य के किस जिला में स्थित है? साहिबगंज, हजारीबाग, रांची, लोहरदगा। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, साहिबगंज। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री जन वन योजना के तहत वृक्षारोपण की न्यूनतम सीमा कितनी है? आपको बताना है कितनी है। ऑप्शन है 1 एकड़, 2 एकड़, 5 एकड़, 10 एकड़। तो मुख्यमंत्री जन वन योजना के तहत वृक्षारोपण की न्यूनतम सीमा रखी गई है ऑप्शन नंबर एक, 1 एकड़। अगला क्वेश्चन है, झारखंड समस्याओं के निराकरण हेतु गठित संस्था का नाम क्या है? झारखंड समस्याओं के निराकरण हेतु गठित संस्था का नाम क्या है? ऑप्शन है आदिवासी महासभा, सोनोत संथाल सभा, शिवाजी समाज, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद। तो इसका सही जवाब होगा option number A, Adivasi Mahasabha. Question number 4, Sonot Santhal Samaj की स्थापना कब हुई? सोनोत संथाल समाज की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है 1970, 1952 और ऑप्शन नंबर सी 1966, ऑप्शन नंबर डी 1982। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 1970 ईस्वी को इसकी स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस स्थान में केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान की स्थापना की गई है? ऑप्शन देखिए, जलघोड़ा, हजारीबाग, रांची, जमशेदपुर। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, जलगोड़ा में केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान स्थापित किया गया है।
अगला क्वेश्चन, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की स्थापना कब हुई? अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद की स्थापना कब हुई? ऑप्शन है 1968, 1952, 1971, 1974। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए 1968 ईस्वी को इसकी स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का साक्षरता दर क्या है? ऑप्शन देखिए 61, 63, 66 या 69 और ये सारे के सारे प्रतिशत में है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर सी छियासठ प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, घाटशिला के महल पर अंग्रेजों का कब्जा कब हुआ था? घाटशिला के महल पर अंग्रेजों का कब्जा कब हुआ था? ऑप्शन है 1767, option number B 1752, option number C 1758 और ऑप्शन नंबर डी 1761। तो घाटशिला के महल पर अंग्रेजों का कब्जा हुआ था ऑप्शन नंबर ए 1767 को। अगला है, शंख नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? शंख नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? गुमला, दुमका, लातेहार या कोडरमा? तो इसका सही जवाब है शंख नदी का उद्गम स्थल गुमला जिला में है। अगला क्वेश्चन है, बिरसा मुंडा ने किसे अपने आंदोलन के धार्मिक सामाजिक शाखा का प्रमुख बनाया था? बिरसा मुंडा ने किसे अपने आंदोलन का धार्मिक सामाजिक शाखा का प्रमुख बनाया था? ऑप्शन है सोमा मुंडा, गया मुंडा, तिलका मांझी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है धार्मिक सामाजिक शाखा का प्रमुख बनाया था सोमा मुंडा को। अगला क्वेश्चन है, कनाडा बांध किस नदी पर स्थित है? कनाडा बांध किस नदी पर स्थित है? मयूराक्षी नदी, स्वर्णरेखा नदी, दामोदर नदी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है कनाडा बांध आपका मयूराक्षी नदी पे बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस वन्य प्राणी के लिए प्रसिद्ध है? झारखंड का बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस प्राणी के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन देखिए, बाघ, शेर, हाथी, घोड़ा। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए भाग, बाघ के लिए। अगला क्वेश्चन, झारखंड की गंगा नदी किस जिले से गुजरती है? झारखंड की गंगा नदी किस जिले से गुजरती है? ऑप्शन है साहेबगंज, रांची, लातेहार, कोडरमा। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए साहेबगंज से गंगा नदी गुजरती है।
अगला क्वेश्चन, लावालोंग अभयारण्य झारखंड के किस जिले में स्थित है? लावालोंग अभयारण्य चतरा में स्थित है, दुमका में, गुमला में, लातेहार में। तो ये आपका लावालोंग स्थित है चतरा जिले में। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है? झारखंड के किस क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है? दामोदर घाटी, नेतरहाट, राजमहल या मसीन राम। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, नेतरहाट में सर्वाधिक वर्षा होती है झारखंड में। मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? क्वेश्चन नंबर 16, मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन देखिए, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, प्रधानमंत्री। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री का मतलब उनको शपथ दिलाया जाता है। अगला क्वेश्चन, झारखंड के बिरसा आंदोलन का मुख्य केंद्र किस जिले में था? झारखंड में बिरसा आंदोलन का मुख्य केंद्र किस जिले में था, आपको बताना है। ऑप्शन है खूंटी जिला, लातेहार जिला, दुमका जिला, चतरा जिला। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, खूंटी जिला में, क्योंकि खूंटी जिला हमारे बिरसा मुंडा का जन्म स्थल भी है। क्वेश्चन नंबर 18, राज्य में जल संरक्षण के लिए डोभा निर्माण किस वर्ष शुरू कराया गया था? आपको बताना है झारखंड राज्य में जल संरक्षण के लिए डोभा निर्माण का कार्य कब किया गया था? ऑप्शन है 2011, 2013, 2016, 2018। जिसका सही जवाब होगा 2016 में डोभा निर्माण का कार्यक्रम शुरू कराया गया था। अगला क्वेश्चन, पारसनाथ पहाड़ी झारखंड के किस जिले में स्थित है? पारसनाथ पहाड़ी झारखंड के किस जिले में स्थित है? गिरिडीह जिला, लातेहार जिला, दुमका, कोडरमा। तो इसका सही जवाब है पारसनाथ की पहाड़ी झारखंड के गिरिडीह जिले में स्थित है। आप अगला क्वेश्चन, दलमा गज अभयारण्य झारखंड के किस जिले में स्थित है? दलमा गज अभयारण्य झारखंड के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन देखिए, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, लातेहार, कोडरमा। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, पूर्वी सिंहभूम में दलमा गज अभयारण्य स्थित है। अगला क्वेश्चन, कुड़ुक भाषा किस परिवार की भाषा है? कुड़ुक भाषा किस परिवार की भाषा है? ऑप्शन है द्रविड़, इंडो आर्यन, इंडो आस्ट्रिक या उपरोक्त सभी की मिश्रित। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, द्रविड़ भाषा परिवार से है कुड़ुक भाषा। अगला क्वेश्चन है, बिरसा मुंडा को पहली बार जेल कब, जेल से कब मुक्त किया गया था?
बिरसा मुंडा को पहली बार जेल से कब मुक्त किया गया था? अठारह सौ चौरानबे, अठारह सौ संतानबे, अठारह सौ अंठानबे या अठारह सौ निन्यानबे? तो उनको पहली बार जेल से मुक्त किया गया था अठारह सौ संतानबे ईस्वी को। अगला क्वेश्चन, 1930, माफ कीजिएगा, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को झरिया के, झरिया में हुए अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के अधिवेशन में कौन अध्यक्ष चुने गए थे? उन-, उन्नीस सौ उनतीस की बात है, झरिया में हुए अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, तो उसमें अध्यक्ष किसको चुना गया था? ऑप्शन देखिए, जवाहरलाल नेहरू को, वल्लभ भाई पटेल को, मदन मोहन मालवीय को या सुभाष चंद्र बोस को। तो इसके लिए अध्यक्ष चुने गए थे हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी को। अगला क्वेश्चन, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस का अधिवेशन झरिया में किस वर्ष हुआ था? इसके, इससे संबंधित क्वेश्चन इससे पहले हो चुका है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस का अधिवेशन झरिया में हुआ था। अगला क्वेश्चन, जमशेदपुर स्थित टाटा स्टील कंपनी के मजदूरों ने एस एन हलदार एवं व्योमकेश चक्रवर्ती के नेतृत्व में जमशेदपुर वर्कर्स एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? जमशेदपुर वर्कर्स, वर्कर एसोसिएशन की स्थापना एस एन हलदार एवं व्योमकेश चक्रवर्ती के द्वारा 1920 ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, छोटा नागपुर क्षेत्र में केंद्रा किस तरह का वाद्य यंत्र है? छोटा नागपुर क्षेत्र में केंद्रा किस तरह का वाद्य यंत्र है? ऑप्शन है तंतु वाद्य, ऑप्शन बी आपका है सुशीर वाद्य, ऑप्शन सी घनवाद्य और ऑप्शन डी अवनंद वाद्य। तो इसका सही जवाब होगा जो झारखंड क्षेत्र में आपका छोटा नागपुर क्षेत्र में जो केंद्रा वाद्य यंत्र जो है वो आपका तंतु वाद्य यंत्र कहलाता है। अगला क्वेश्चन, बिरसा नहीं, माफ कीजिएगा, बिहार विधानसभा द्वारा पृथक झारखंड विषयक प्रस्ताव कब लाया गया? झारखंड विषयक प्रस्ताव कब लाया गया? ऑप्शन है 22 जुलाई 1999 को, 21 मई 1999 ईस्वी को, 22 जून 1999 ईस्वी को या 21 सितंबर उन्नीस सौ अंठानबे ईस्वी को। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी 21 सितंबर उन्नीस सौ अंठानबे ईस्वी को।
बिहार स्था बिहार विधानसभा द्वारा पृथक झारखंड प्रस्ताव कब पारित किया गया? 22 जुलाई उन्नीस को, 23 अप्रैल उन्नीस को, 22 जून उन्नीस को या 21 सितंबर उन्नीस ईस्वी को। बिहार विधानसभा द्वारा पृथक झारखंड प्रस्ताव आपका 22 जुलाई उन्नीस ईस्वी को पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना कब हुई थी? रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना कहाँ हुई थी आपको पूछा गया है। रामगढ़, हजारीबाग, रांची या इनमें से कोई नहीं। रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना आपके रामगढ़ जिला में हुआ था। ऑप्शन क्वेश्चन है अगला, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कहाँ हुई? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कहाँ हुई? रामगढ़ जिला में, रांची जिला में, लोहरदगा कलकत्ता जिला में या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन इसका होगा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना आपका रामगढ़ जिला में हुआ था। तो चलिए आज हम लोग तीस क्वेश्चन देखे हैं। वैसे शुरुआत में तो मैंने कहा था सौ क्वेश्चन का, पर मैं ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करना चाहता हूँ। वैसे दस मिनट हुआ है तो चलिए वैसे और दस क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन के दौरान किसकी अध्यक्षता में अखिल भारतीय समझौता विरोधी सम्मेलन आयोजित किया गया? आपका जो कांग्रेस में रामगढ़ अधिवेशन हुआ था उसी दौरान किसकी अध्यक्षता में ही अखिल भारतीय समझौता विरोधी सम्मेलन आयोजित किया गया था? किसकी अध्यक्षता में? सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, रास बिहारी बोस के द्वारा, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा या सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, चंद सुभाष चंद्र बोस के द्वारा उनकी अगुवाई में की गई थी। अगला क्वेश्चन, झारखंड में लगने वाला दुमका का हिजला मेला किस नदी के तट पर आयोजित किया जाता है? झारखंड पे लगने वाला दुमका का हिजला मेला किस नदी तट पर आयोजित किया जाता है? मयूराक्षी नदी, दामोदर नदी, स्वर्ण रेखा नदी या आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, मयूराक्षी नदी के किनारे हिजला मेला का आयोजन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, रामगढ़ कांग्रेस के मुख्य द्वार पर नामकरण किसके नाम पर किया गया था? रामगढ़ कांग्रेस के मुख्य द्वार का नामकरण किसके नाम पर किया गया था? तिलका मांझी, भूषण सिंह, बिरसा मुंडा या आपका पांडे गणपत राय के नाम पर। तो इसका सही जवाब होगा option number C, Birsa Munda के नाम पर रामगढ़ कांग्रेस का जो मुख्य द्वार बनाया गया था तो उनका नामकरण बिरसा मुंडा के नाम पर किया गया था।
झारखंड क्षेत्र स्वशासी परिषद का गठन कब हुआ था? झारखंड क्षेत्र स्वशासी परिषद का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरानबे ईस्वी, उन्नीस सौ चौरानबे ईस्वी, उन्नीस सौ पंचानबे ईस्वी या उन्नीस सौ संतानबे ईस्वी को? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी 1995 को झारखंड क्षेत्र स्वशासी परिषद का गठन किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन, भारतीय जनता पार्टी द्वारा वनांचल राज्य की मांग किस वर्ष की गई थी? झारखंड पार्टी, माफ कीजिएगा, भारतीय जनता पार्टी द्वारा वनांचल राज्य की मांग किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठासी अट्ठासी में, उन्नीस सौ बयासी में, उन्नीस सौ तिरानबे में या उन्नीस सौ संतानबे ईस्वी में? तो आपका झारखंड वनांचल राज्य का जो मांग किया गया था बीजेपी के द्वारा वो उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में किया गया था। चलिए अगला है, विश्व का सबसे बड़ा लाह निर्यातक केंद्र झारखंड के किस जिले में स्थित है? विश्व का सबसे बड़ा लाह निर्यातक केंद्र झारखंड के किस स्थान पर स्थित है? टोरी, बोकारो, रांची, हजारीबाग। तो इसका सही जवाब होगा लातेहार जिला का टोरी में विश्व का सबसे बड़ा नाह लाह निर्यातक केंद्र स्थापित है। अगला क्वेश्चन है, भारत को कितने कृषि जलवायु क्षेत्र में विभक्त किया गया है? भारत को कितने कृषि जलवायु क्षेत्र में विभक्त किया गया है? ऑप्शन है ग्यारह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह जलवायु क्षेत्र में विभाजित किया गया है। अगला है, झारखंड समन्वय समिति के संयोजक कौन थे? झारखंड समन्वय समिति के संयोजक कौन थे? विश्वेश्वर प्रसाद केसरी, जयपाल सिंह, ठेबले उरांव, जस्टिस रिचर्ड। तो इसका सही जवाब होगा option number A, Visheshwar Prasad Kesari ने। रथ यात्रा मेले का आयोजन किस माह किया जाता है? रथ यात्रा मेले का आयोजन किस महीने किया जाता है? चैत्र में, ज्येष्ठ में, आषाढ़ में, श्रवण में। तो रथ मेले का आयोजन आषाढ़ माह में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष प्रोफेसर अब्दुल बारी सिद्दीकी ने अपना अलग श्रम संघ का स्थापना किया जिसका नाम टाटा वर्कर्स यूनियन रखा गया? तो किस वर्ष आपको बताना है प्रोफेसर अब्दुल बारी सिद्दीकी ने अलग श्रम संघ का स्थापना किया गया और वो स्थापना कब हुआ? नाम था टाटा वर्कर्स यूनियन। तो आपको बताना है कब किया गया, 1931 ईस्वी में, 1934 में, 1938 में, 1941 में। तो इस संघ का स्थापना किया गया ऑप्शन नंबर सी 1938 ईस्वी में, जिसका नाम रखा गया टाटा वर्कर्स यूनियन और इसकी स्थापना अब्दुल बारी सिद्दीकी के द्वारा किया गया था। तो चलिए आज हम लोग 40 क्वेश्चन देखते हैं, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और वीडियो मैं लंबा करना नहीं चाहता हूं, क्योंकि जितना शॉर्ट वीडियो रहेगा उसमें आप लोग अच्छी रीति से ध्यानपूर्वक आप लोग वीडियो भी देख सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा लंबा करने से शायद वीडियो बोरिंग भी हो सकता है। तो आज हम लोग 40 देखते हैं और आने वाले अगले क्लास में हम लोग और 40 देखेंगे, फिर आगे मतलब टोटल हम लोग 100 क्वेश्चन देखने वाले हैं। ठीक है, तो आज की इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करने जा रहा हूं और वीडियो जल्द से जल्द अगले दिन आ जाएगा अगला टॉपिक में। तो आज की क्लास को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो आप सबों को कैसा लगा? वीडियो अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर इसका पीडीएफ चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर आप लोग बोलिएगा। तो चलिए इसी के साथ आज की इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान दीजिए, सुरक्षित रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।